माइक्रोबायल fermentation का उपयोग कई अलग अलग food products और beverages के प्रोडक्शन में किया जाता है, जिसमें दही, पनीर, सोयाबीन, चॉकलेट, बीयर और वाइन शामिल है। ऑक्सीजन के एब्सेंस में fermentation ग्लूकोज के कैटाबॉलिज्म को पूरा करता है। ग्लूकोज कैटाबॉलिज्म ग्लाइकोलाइसिस से शुरू होती है, जो कि एक एटीपी फॉर्म करने वाला पाथवे है। यह पाइरुवेट को फाइनल प्रोडक्ट के रूप में फॉर्म करता है। कैटाबॉलिज्म को पूरा करने के लिए ग्लाइकोलाइसिस को ग्लूकोज से निकाले गए इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने के लिए NAD+ की आवश्यकता होती है। इसका मतलब है कि सेल्स को लगातार NAD+ को पुनः उत्पन्न करने की आवश्यकता है, नहीं तो ग्लाइकोलाइसिस रुक जाएगा। ऑक्सीजन के एब्सेंस में NAD+ को रीजनरेट करने के लिए ग्लाइकोलाइसिस से NADH को इलेक्ट्रॉन को वापस पाइरुवेट में ट्रांसफर करना होगा। alcoholic fermentation में एंजाइम सबसे पहले पाइरुवेट से कार्बन डाइऑक्साइड को हटाते हैं, जिससे एसिटल्डिहाइड बन जाता है। इसके बाद यह NADH से एक इलेक्ट्रॉन को एसिटल्डिहाइड को ट्रांसफर करती है, जिससे एथेनॉल फॉर्म होता है। इस प्रकार NAD+ रीजनरेट होता है। बेकर्स ईस्ट, जिसे सैक्रोमाइसिस सर्विसी भी कहते हैं, यह alcoholic fermentation को करता है। ईस्ट सेल अल्कोहल को अपने एनवायरनमेंट में एक्सक्रीट कर देती है। किसी प्रोडक्ट का एक्सक्रीशन जिसमें अभी भी सेल के लिए एनर्जी फॉर्म करने की क्षमता है, लेकिन ऑक्सीजन या अदर मॉलिक्यूल्स के बिना एथेनॉल से इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने के लिए सेल के पास कोई चॉइस नहीं होता। ये सेल्स fermentation पाथवे के अलावा स्मॉल अमाउंट में अन्य रिएक्शन को भी कंडक्ट करती है। डिफरेंट स्पीसीज डिफरेंट टाइप्स के fermentation को पूरा करती है। कुछ बैक्टीरिया जैसे कि लैक्टोकोकस लैक्टिस लैक्टिक एसिड का fermentation करते हैं। लैक्टिक एसिड fermentation दूध को दही और पनीर में बदल देता है। ह्यूमंस भी अपने बॉडी में लैक्टिक एसिड fermentation करता है। मसल सेल्स एक्सरसाइज के दौरान ऑक्सीजन के डेफिशिएंसी में लैक्टिक एसिड का प्रोडक्शन करती है। fermentation फूड्स में फूड वैल्यू को भी प्रिजर्व करती है। दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो में दी गई नॉलेज समझ में आ गई होगी। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो के अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें।